तो MIUI 12 के बहुत सारी features leak होकर आ चुक है, screenshot, video, recording, सब कुछ आपको दिखाना वालो, कैसा design होना वाल है, क्या features देखना को मिलना वाल है, तुस वीडियो रेन तक देखते रही है, तो मेरे नामे कुल विशल और राप देख रहे की के वर्ड, तो वैसे ये part 2 है, इसका part 1 बता र camera UI काफी simplified कर दिया गया है, जैसे कि आपको stock android में देखनों को मिलता है, कुछ उसी तरह का UI आपको देखनों को मिल रहा है, और UI जो है, इसका आप customize भी कर सकते हैं, आप manually features इसमें लगा सकते हैं, आप इसका theme color भी change कर पाएंगे, जैसे कि अब ये blue पर हुआ हुआ है, तो आ इन्होंने जो compress कर दिया गया है, इसके features जो है, जो की देखने हमां काफी cool लगता है, और इसमें आपको dark mode 2.0 देखनों को मिलेगा, जिसमें आपको काफी सहारे नए features देखनों को मिलेगे, यहाँ पर आपको third party application पर आप forcefully dark mode तो enable कर पाएंगे, लेकि इस dark mode में ये फायद mode पर वो completely white नहीं है, जो कि काफी अच्छी चीज है, शायद मैंने किसी और smartphone में भी नहीं देखी, और इस dark mode पर आपका ये जो आपको wallpaper रहेगा, वो भी dark mode पर switch हो जाएगा, जैसे कि आप अभी देख सकते हैं, यह dark mode पर switch करते हैं, इसका wallpaper भी dark हो चुगा है, जो कि दिखने आपको ये देखनों को नहीं मिलता था, और settings में आपको UI में चेंज देखने के मिलेगा, जैसे कि पहला में पर refresh rate, छो चेंज करने का option मिलता था, वो इस तरह का देखने के मिलता था, लेकिन अब आपको कुछ कि इस तरह मिलेगा, और यहाँ पर आपको यह जो कलर टैंपर बार को नया आपको ये ब्रिकिक वड्र को फॉकस logarithm का भी चोड़ा चिंज कर दिया गया अब इसका Zeus मोड आपका Android वाली डीजिकण वैल बिंग से इसमें focus mode अगर आप 5 minute के enable करता है या फिर 30 minutes के लिए तो आपका phone completely focus mode पर चले जाएगा आप उसको use नहीं कर पाएंगे चुकि काफी अच्छी चीज है और इसके statistics जो होते हैं आपके digital well-being के वो भी आपको नए वाले MIUI 12 में वो different देखने को मिलेगे चुकि आप difference देख सकते हैं में change कर सकते हैं कि आपको पुराना वाला MIUI 11 वाला ही आपको रिसेंट पैनल चाहिए या फिर नया iOS टाइप वाला आपको रिसेंट पैनल चाहिए और आपको new animations तो मिलना वाली है लेकिन इसमें smoothness वह काफी अच्छी होना वाली जैसे कि कोई application को आप run करेंगे उसको open करें लांच करेंगे तो इस तरह से धीरे धीरे बड़ी होगी completely आपकी स्क्रीन पर आजाएगी जो कि दिखने मां आपको काफी अच्छा लगे और user experience जो है वो काफी अच्छा मिलना वाला है और वैदर application में भी आपको कुछ नया तरह का UI देखने को मिलेगा इस बार वैदर application completely change हो चुगी है क्योंकि दिखने में काफी यूनिक सी लग रही है तो यह मिए ट्रेल का पार्ट टू था जिसमें में फीचर्स रिखाए था इसका पार्ट वन की लिंक डिस्कुर्शन में मिल जाएगी वीडियो के लास्ट में मिल जाए इसका पार्ट 3 भी आना वाला है वह बहुत जल्दी तो आप चैनल सब्सक्राइब करकर रख सकते हैं मैंने यह वीडियो भी बना रख्या आप यह वीडियो भी देख सकते हैं